हेलो स्टूडेंट, आज हम देखने वाले हैं tribhuj ka shirsh lamb. मैं हूं परमानंद पटेल, स्वागत है आपका आपके अपने channel PN PATEL CLASSES पर। तो आइए देखते हैं tribhuj ka shirsh lamb. tribhuj ka shirsh lamb मतलब त्रिभुज के शीर्ष से सम्मुख भुजा में डाला गया लंब शीर्ष लंब कहलाता है। त्रिभुज में जो है कौन सा शीर्ष है, कौन सा भुजा है, कौन सा कोण है, इसके लिए जो है एक वीडियो हम बना चुके हैं जो कि आपको basic maths के अंतर्गत जो है मिल जाएगा। वहां आप जो है त्रिभुज के बारे में कंप्लीट जानकारी ले सकते हैं। उसके बाद जो है आप tribhuj ka shirsh lamb देखिए। तो त्रिभुज के शीर्ष से सम्मुख भुजा में डाला गया लंब, मान लेते हैं यहां पर मैं एक त्रिभुज बना देता हूं। यह है आपका एक त्रिभुज। इस त्रिभुज में ये जो तीन बिंदु हैं, यहां पर, यहां पर और ये, ये तीनों जो है शीर्ष कहलाते हैं। तो त्रिभुज ए बी सी में तीन शीर्ष हो गए, ए, बी और सी। यदि हम शीर्ष ए से ये सामने वाली भुजा यानी कि बी सी में अगर लंब डाल दें तो वो जो रेखाखंड होगा वो कहलाएगा शीर्ष लंब। यानी कि ए से भुजा बी सी पर यहाँ पर लंब डाल दिया जाए, लंब डाल दें मतलब यहाँ पर 90 डिग्री का कोण बनेगा, इस जगह भी 90 डिग्री का कोण बनेगा। मान लेते हैं ये जो है बिंदु डी में जो है वहां पर जाके स्पर्श करता है, तो ये जो ए डी है ये आपका क्या कहलाएगा, शीर्ष लंब, क्योंकि बिंदु ए यानी कि शीर्ष से सामने वाले भुजा पर क्या किया गया है, लंब डाला गया है। इसी प्रकार अगर हम बिंदु बी से ए सी पर लंब डाल दें ऐसा, तो यहां पर जो है 90 डिग्री बनेगा, इस तरफ भी 90 डिग्री बनेगा, और इसको मान लो लिख देते हैं हम क्या, बी ई। इसी प्रकार बिंदु सी से ए बी पर अगर लंब डाल दिया जाए तो ये हो जाएगा आपका शीर्ष लंब सी एफ। यहां पर भी ये दोनों 90 डिग्री बनेंगे। यहां पे जो है ए डी, बी ई और सी एफ तीनों के तीनों जो है शीर्ष लंब हैं, और ये तीनों एक दूसरे को एक ही बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रहे हैं, और ये कहलाता है बिंदु आपका lamb kendra. मान लो इसको हम यहां पर दर्शा दिए ओ से, तो ये ओ जो है क्या कहलाएगा, lamb kendra कहलाता है। तो ये तो हो गया tribhuj ka shirsh lamb, और त्रिभुज के तीनों शीर्ष लंब एक ही बिंदु से होकर के गुजरते हैं और उस बिंदु को कहा जाता है lamb kendra. अब यहां पर हम ये देखेंगे कि ये जो है शीर्ष लंब कैसे खींचा जाता है या शीर्ष लंब हम बनाते कैसे हैं। तो आइए देखते हैं। यहां पर जो है मैं एक त्रिभुज जो है बना करके रखा हुआ है, यहां पे हम शीर्ष लंब खींचना देखेंगे।
ये ए बी सी यहाँ पर जो त्रिभुज लिया गया है ये एक न्यून कोण त्रिभुज है। अब इस न्यून कोण त्रिभुज में कैसे शीर्ष लंब खींचेंगे आइए देखते हैं। यहाँ पर सुविधा के लिए जो है मैं पेज को इधर उधर घुमाऊंगा, थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है आपको। सबसे पहले मैं बी से खींच देता हूं। अगर हम बिंदु बी से, बी के बजाय मैं ए से शुरू करता हूं, आपको थोड़ा सा क्लियरिटी रहेगा। ये जो है आपका है बिंदु ए। इस बिंदु ए से या शीर्ष ए से भुजा बी सी पर लंब डालना है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, प्रकार का नुकीला वाला भाग जो है बिंदु ए में रखते हैं और इसको इतना फैलाया जाता है कि ये आपका शीर्ष वाला भाग भुजा बी सी में दो बिंदुओं पर जो है प्रतिच्छेद करना चाहिए। तो यहाँ पर जो है एक बिंदु इस जगह यहाँ पर हो गया और दूसरा जो है इस जगह हो गया। अब यहाँ पर जो है थोड़ा सा कंजस्टेड टाइप का हमें लग रहा है कि ये जो है इस जगह में कट रहा है और ये इस जगह में कट रहा है। अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा मैं इसको जो है फैला दूं ऐसा, तो इस तरफ तो कट जाएगा बिंदु सी के तरफ, लेकिन बी के तरफ कटेगा नहीं। तो उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, वैसे ही स्थिति में ये जो भुजा बी सी है उसको हम इधर जो है आगे बढ़ा सकते हैं। यदि कट जाता है यहीं पर तो कोई बात नहीं, अच्छी बात है, बन जाएगा, लेकिन अगर नहीं कटता तो हम उसको आगे जो है बढ़ा सकते हैं। अब यहाँ पर जो है ये आपका एक बिंदु मिलेगा और ये जो है एक बिंदु मिलेगा। अब प्रकार को पहले जितना फैलाया गया था आप उतना में ही रखोगे तब भी चलेगा, या फिर आप उसको कम या ज्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन आपका दो ये जो यहाँ और यहाँ है, इस दो भी जगह में जो बिंदु कटा हुआ है वहां से हमको फिर से जो है चाप लेकर के काटना पड़ेगा। जैसे मैंने पहले जो छाप चाप था उसको अब चेंज कर दिया हूं और यहाँ से एक इस तरफ काट देते हैं और यहाँ से जो है एक बिंदु काट देते हैं। ये दोनों चाप जो है एक दूसरे को किसी बिंदु पर प्रतिच्छेद करेंगे और ये बिंदु ये हो गया। आप चाहें तो ये सभी बिंदुओं का अलग-अलग नामकरण आप कर सकते हैं और नहीं तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे ये जो कटन बिंदु मिला है लास्ट में, उस बिंदु को हम मिला देते हैं। ध्यान रखिएगा यहीं पे गलती होने का चांस रहता है। तो यहाँ से बी सी तक तो हम पूरा लाइन के द्वारा मिला देते हैं और इधर जो है हम डॉट डॉट करके मिला देते हैं और ये जो बिंदु है वहीं पर जो है लंब बनेगा। तो अब यहाँ पर मैं इसको जो है इस तरह फिर कर देता हूँ। तो ये ए और इसको मैं लिख देता हूँ डी, यहाँ पर जो है नब्बे अंश का कोण बनेगा। तो ये ए डी जो है क्या कहलाएगा, शीर्ष लंब कहलाएगा। ठीक इसी प्रकार से अगर हम बिंदु बी से ए सी में लंब डालना चाहते हैं तो जैसे हमने पहले ये में प्रक्रिया अपनाया था सेम वही प्रक्रिया जो है अब भी रहेगा। तो अब यहाँ पर बिंदु बी से कैसे खींचेंगे मैं उसको बता देता हूँ। बिंदु बी में आप नुकीले भाग को रखिए, प्रकार को इतना फैलाइए कि ए सी में जो है दो बिंदु में जो है प्रतिच्छेद करना चाहिए। भुजा बी सी को दो बिंदु में प्रतिच्छेद करें, बी सी बोलता हूँ ए सी को। ये एक बिंदु में प्रतिच्छेद हो गया, ये दूसरे बिंदु में भी प्रतिच्छेद हो गया। अगर इसी चाप के साथ अगर हम यहाँ से काटेंगे तो काफी दूर जाता है, इसलिए हम थोड़ा सा कम कर देते हैं और इस बिंदु में रख के एक चाप काट देंगे और इस बिंदु में रख करके भी एक चाप काट देंगे। दोनों चाप एक दूसरे को किसी बिंदु पर प्रतिच्छेद करेंगे, उस बिंदु को आप बी से जो है मिला दीजिए। यहाँ पर है बिंदु बी और वो प्रतिच्छेद बिंदु जो मिला है उसको जो है मिलाइए। तो सेम वैसे ही इधर का जो है आप डॉट डॉट करके मिला दीजिए और यहाँ से पूरा रेखा खींच दीजिए और यहाँ पर जो है नब्बे अंश का कोण बनेगा। ये ए डी हो गया तो इसको मैं लिख देता हूँ बी ई। तो इस प्रकार से हमको दो शीर्ष लंब जो है प्राप्त हो चुका है। अब देखते हैं ए से शीर्ष लंब ए डी हो गया, बी से शीर्ष लंब बी ई हो गया। अब सी से जो है शीर्ष लंब इधर खींचना है। तो जब सी से शीर्ष लंब खींचेंगे तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, जैसे कि पहले और दूसरे में प्रक्रिया अपनाए थे सेम यहाँ पर भी हमको करना है। बिंदु सी में प्रकार के नुकीला भाग को रखिए, प्रकार को इतना फैलाइए कि आपके बी ए में जो है या ए बी में दो बिंदु पर प्रतिच्छेद करना चाहिए। तो यहाँ पर नज़दीक नज़दीक में हो गया, कोई बात नहीं, लेकिन दो बिंदु हमको मिल चुका है। यहाँ पर मिल गया एक बिंदु, यहाँ पर मिल गया एक बिंदु। अब इन दोनों बिंदुओं से फिर जो है दो चाप काटेंगे जो एक दूसरे को फिर किसी बिंदु पर प्रतिच्छेद करेंगे। ये हो गया एक चाप, ये हो गया आपका दूसरा चाप। अब ये जो प्रतिच्छेद बिंदु हमको प्राप्त हुआ है, इस प्रतिच्छेद बिंदु को हम सी से जो है मिला देंगे स्केल की सहायता से। तो ये रहा आपका बिंदु सी और यहाँ से जो है हम उस प्रतिच्छेद बिंदु को मिलाते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर जो है आ, मामूली सा जो है गलती हो गया है, ये ऐसा। तो ये जो है तीनों एक दूसरे को इस बिंदु पर मिलते हैं। थोड़ा सा चेंज आ गया है, शीश की वजह से कहें या फिर छोटा चाप काटने की वजह से कहें, ये जो है थोड़ा सा दिक्कत आ गया है, लेकिन उतना ज़्यादा अंतर नहीं है। यहाँ पर भी कितने अंश का कोण बनेगा, नब्बे अंश का कोण बनेगा और इसको हम लिख देते हैं क्या, एफ। तो इस प्रकार से हमको तीन यहाँ पर जो है क्या मिल गया, शीर्ष लंब, शीर्ष लंब एडी, शीर्ष लंब बीई और शीर्ष लंब सी एफ, तीनों एक ही बिंदु से होकर के गुजर रहे हैं। और ये बिंदु जिसको हम दर्शा देते हैं ओ, और ये क्या कहलाता है आपका, शीर्ष लंब कहलाता है। तो इस प्रकार से जो है हम किसी त्रिभुज के लिए शीर्ष लंब खींच सकते हैं। तो आपने देखा कि किस प्रकार से एक त्रिभुज का जो है शीर्ष लंब आसानी से खींचा जा सकता है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।